दोस्तों आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने पैन कार्ड में कोई भी करेक्शन करवाए हैं और अगर आप उसका स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि आपका पैन कार्ड में करेक्शन हो जाएगा या नहीं होगा या रिजेक्ट हो जाएगा, पूरा स्टेटस आप चेक कर सकते हैं कि आपका पैन कार्ड जो आपने करेक्शन करवाया था वो रिजेक्ट तो नहीं हो गया। तो फ्रेंड बहुत सारे लोगों का रिजेक्ट हो जाता है और वो लोग इंतजार करते ही रह जाते हैं कि हमारा पैन कार्ड अब आएगा अब आएगा। तो आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए कि आपका पैन कार्ड जो करेक्शन आप करवाए थे वो रिजेक्ट तो नहीं हो गया। अगर आपका रिजेक्ट नहीं हुआ है तो आपके घर पे कब तक आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड अपने पैन कार्ड का जो भी आपने करेक्शन करवाया था उसका स्टेटस आप कैसे चेक करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो आपको यहाँ पे पैन कार्ड स्टेटस लिख करके सर्च कर देना होगा और सर्च करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग लेगा। अगर आप एनएसडीएल से आप अपना पैन कार्ड का जो भी करेक्शन करवाए हैं एनएसडीएल से करवाए हैं तो इस पर क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर पैन सर्च कर देना होगा और यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर डाल करके और ये जो कैप्चा है कैप्चा भर के सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। जब आप अपना करेक्शन करवाए होंगे तो जो भी आ, जिस भी सीएससी सेंटर पे या ऑनलाइन शॉप पे करवाए होंगे तो वो आपको एक रसीद दिया होगा। उस रसीद पे एक्नॉलेजमेंट नंबर लिखा होता है, उस एक्नॉलेजमेंट नंबर को यहाँ पे डाल करके कैप्चा डाल के सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप एनएसडीएल से नहीं करवाए हैं, अगर आप यूटीआई पोर्टल से करवाए हैं तो आपको utiitsl वाले पर क्लिक कर देना होगा। ये बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में रहते हैं कि हम कैसे पता करें कि हमारा यूटीआई से बना है या एनएसडीएल से बना है। तो फ्रेंड जो आपको रसीद मिलती है अगर यूटीआई से हुआ रहेगा तो यूटीआई लिखा रहता है, अगर एनएसडीएल से बना रहेगा तो एनएसडीएल वहाँ पे लिखा होता है। तो फ्रेंड मैंने जो करेक्शन किया है वो यूटीआई पोर्टल से किया है। तो यहाँ पर आपको करेक्शन करवाते हैं तो रसीद मिलती है, उसमें एप्लीकेशन नंबर रहता है। तो एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पे डाल दीजिएगा, क्यू जीरो जीरो इस तरह करके रहता है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद इसको छोड़ दीजिएगा। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना होगा और यहाँ पे जो कैप्चा है कैप्चा भर के सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। सबमिट पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरा यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आ चुका। एप्लीकेशन टाइप, एप्लीकेशन टाइप में लिख रहा है for change correction in PAN card details, उसके बाद स्टेटस में लिख रहा है मार्क्ड फॉर वेरिफिकेशन। और उसके बाद अगर आप इसके एक दो दिन बाद फिर से अगर आप यहाँ पे स्टेटस चेक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं यहाँ पे किसी और का चेक करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है स्टेटस में your application is processed successfully, card is under printing, your e PAN card has been sent successfully to your registered email. और आपके ईमेल आईडी का फर्स्ट एंड लास्ट का यहाँ पे शो करेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को ये भेज दिया गया, मतलब आपका जो पैन कार्ड है वो अंडर प्रिंटिंग में है और आपका जो ई पैन कार्ड है वो आपके ईमेल आईडी पर भेज दिया गया है और डेट भी दिखा दिया है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप अपने पैन कार्ड का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।